Welcome back students. हम कर रहे हैं B.SC first और B.SC B.Ed first. Subject है आपका जूलॉजी, सब्जेक्ट जूलॉजी, और आपका ये पार्ट नंबर रहेगा पार्ट नंबर 10, ठीक है। और आपकी जो बुक चल रही है वह है आपकी सेल BIOLOGY और यूनिट फर्स्ट चल रही है। देखिए स्टूडेंट्स, हमने कल बात की थी कि वायरस की संरचना के बारे में हमने बात कर ली थी कि वायरस को हम क्या मानते हैं, वायरस को सजीव भी मानते हैं और वायरस को निर्जीव भी। वायरस की स्ट्रक्चर पढ़ ली थी। वायरस की स्ट्रक्चर के अंदर हमने देखा था कि वायरस की स्ट्रक्चर में जो सेंट्रल इसका भाग होता है उसे हम क्या कहते हैं, कोर कहते हैं। और सेंट्रल भाग के चारों ओर क्या पाया जाता है, प्रोटीन का आवरण है पाया जाता है। और जो प्रोटीन का आवरण होता है, इसी प्रोटीन के आवरण को हम क्या कहते हैं, प्रोटीन के आवरण को हम इसका कैप्सिड कहते हैं। और ये जो प्रोटीन का आवरण होता है ये छोटी छोटी इकाइयों से मिलकर बना होता है। किससे बना होता है? छोटी छोटी इकाइयों से मिलकर बना होता है। इन छोटी छोटी इकाइयों को क्या बोलते हैं हम, कैप्सोमियर कहा जाता है, ठीक है। अब ये तो एक बात थी। हमने बात की थी कि यदि जो वायरस जो होता है, हम वायरस को कैसे नामकरण करेंगे, कि नामकरण करेंगे कि ये किस प्रकार का वायरस है, इसका क्या नाम दें, ठीक है। वायरस का जो नामकरण होता है, वायरस का जो नामकरण होता है वो सामान्यतः कितने पदों में होता है? वायरस का नामकरण दो पदों में होता है, दो पदों में होता है। ये वायरस का नामकरण सबसे पहले वैज्ञानिक थे गिब्स तथा हैरिसन। गिब्स तथा हैरिसन ने वायरस का नामकरण किया था। जो वायरस का नामकरण होता है वो दो स्टेप में होता है, टू स्टेप्स होते हैं। कितने स्टेप होते हैं इसके लिए? इसकी टू स्टेप होते हैं। फर्स्ट स्टेप जो होती है उसके अंदर इसका क्या लिखा जाता है, कॉमन नेम। फर्स्ट होता है उसका कॉमन नेम होता है, और सेकंड में इसका क्या होता है, सेकंड में जो इसका नाम दिया जाता है वह इसका बीजलेख या क्रिप्टोग्राम कहलाता है। क्या कहलाता है? क्रिप्टोग्राम। वह इसका क्या कहलाता है? क्रिप्टोग्राम कहलाता है। बीजलेख कह दो या क्रिप्टोग्राम कहा जाता है। अब देखिए स्टूडेंट्स, कॉमन नेम जो होता है ये हमेशा ही क्या रहता है, फिक्स रहता है, ये चेंज नहीं होता है। लेकिन जो क्रिप्टोग्राम है ये वायरस की प्रकृति के आधार पर क्या होता रहता है, चेंज होता रहता है। और जो क्रिप्टोग्राम है, क्रिप्टोग्राम के भी कितने स्टेप हैं, इसके भी 4 स्टेप है, यानी कि 4 पद है। यानी कि जो क्रिप्टोग्राम का जो नाम है वो कितने पदों में दिया जाता है, ये क्रिप्टोग्राम 4 पदों में दिया जाता है। ठीक है, इससे हम कोई एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कोई वायरस है आपका TMV, यानी कि टोबैको मोजेक वायरस भी इसे कहा जाता है। TMV को टोबैको मोजेक वायरस कहा जाता है। यदि TMV तो इसका क्या नाम हो गया, TMV तो इसका हो गया कॉमन नेम हो गया भाई, यानी कि प्रचलित नाम हो गया, TMV प्रचलित नाम है। यदि इसका नामकरण देखें तो क्रिप्टोग्राम इसका क्या है, क्रिप्टोग्राम में यदि हम इसका नामकरण करेंगे तो यहाँ पर लिखेंगे R/1, ठीक है, R/1, फिर लिखेंगे 2/5, फिर लिखेंगे E/E, फिर लिखेंगे S/O, ठीक है। तो इस प्रकार से यह इसका नामकरण हो गया है। यह नामकरण क्या कहलाता है इसका क्रिप्टोग्राम है कहलाता है। तो देखिए स्टूडेंट कितने पद है इसमें, एक तो स्टेप फर्स्ट ये है, सेकंड स्टेप ये रही, थर्ड स्टेप है ये रही, ये कौन स्टेप होगी इसकी, फोर्थ स्टेप है हो गई है। तो ये जो चारों स्टेप है, ये चारों स्टेप किस प्रकार से है, ये किस प्रकार से हम नाम देते हैं इसका। देखो स्टेप नंबर फर्स्ट स्टेप क्या है, स्टेप नंबर फर्स्ट देखो, फर्स्ट के अंदर जो हम लिखते हैं, इसके अंदर जो लिखते हैं वो क्या लिखते हैं, हम पता है कि इसमें क्या पाए जाते हैं, न्यूक्लिक एसिड पाया जाता है, नहीं पाया जाता है। तो सबसे पहले हम देखें कि न्यूक्लिक एसिड का टाइप क्या है। सबसे पहले देखेंगे न्यूक्लिक एसिड का टाइप है क्या है। न्यूक्लिक एसिड का टाइप यानी कि वो डीएनए है या आरएनए है, डीएनए है या आरएनए है। तो यहाँ पर देखिएगा टीएमवी के लिए हमने क्या लिखा है, आर लिखा है। इसका अर्थ क्या है कि इसमें जो न्यूक्लिक एसिड होता है वो क्या होता है भाई, वह इसका न्यूक्लिक एसिड क्या होता है, आरएनए होता है। अब देखिए नेक्स्ट हमने R/1 लिखा है। इसका अर्थ क्या है कि हमने कल बात की थी कि जो डीएनए होता है वो कैसा हो सकता है, सिंगल स्ट्रैंड हो सकता है, और डीएनए जो होता है वो डबल स्ट्रैंड हो सकता है। हो सकता है या नहीं हो सकता है, यानी कि एसएसडीएनए या डीएसडीएनए। उसी प्रकार से आरएनए भी हो सकता है, एसएसआरएनए और डीएसआरएनए। यदि आरएनए या डीएनए डबल स्टैंडर्ड है तो उसके लिए क्या लिखते हैं हम, सिंगल स्टैंडर्ड है उसके लिए लिखते हैं 1, यदि डबल स्टैंडर्ड है तो क्या लिखेंगे 2। तो हमने क्या लिखा है यहाँ पर, 1 लिखा है। इसका अर्थ क्या हो गया कि जो टीएमवी होता है, टीएमवी में जो इसका अनुवांशिक पदार्थ होता है वह इसका अनुवांशिक पदार्थ क्या होता है भाई, वह इसका आनुवांशिक पदार्थ आरएनए होता है, और वो सिंगल स्टैंडर्ड होता है या डबल स्टैंडर्ड होता है तो हम कहेंगे जी कि जो आरएनए होता है वो सिंगल स्टैंडर्ड होता है। तो जो इसका क्रिप्टोग्राम है, क्रिप्टोग्राम का जो फर्स्ट स्टेप है तो ये है। अब सेकंड स्टेप देखिए, सेकंड स्टेप के अंदर क्या है, सेकंड स्टेप यानी कि जो भी न्यूक्लिक एसिड है, स्टेप नंबर सेकंड देखो, स्टेप सेकंड यानी कि जो भी न्यूक्लिक एसिड है, न्यूक्लिक एसिड है उसका एटॉमिक, उसका मॉलिक्यूलर वेट देखा जाता है। क्या देखा जाता है, मॉलिक्यूलर वेट, यानी कि उसका आणविक भार है कितना है। और आणविक भार को हम हमेशा ही किसमें लिखते हैं, लाख के अंदर लिखते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, सबसे पहला पॉइंट 2 लिखा है या नहीं लिखा है, तो 2 का अर्थ क्या हो गया कि इसके पास जो न्यूक्लिक एसिड आदि का आणविक भार क्या है, 2 लाख, 2 लाख, आणविक भार क्या है, 2 लाख। ठीक है, सेकंड हम देखते हैं, सेकंड क्या है इसका, सेकंड यानी कि ऑब्लिक 5 लिखा है, जिसका अर्थ क्या है कि जो टोटल वेट है उसमें न्यूक्लिक एसिड का क्या है, परसेंटेज कितना है। तो यहाँ पर क्या लिखा हमने, 5 लिखा है, तो 5 का अर्थ क्या हो गया, टोटल मॉलिक्यूलर वेट में इसका परसेंटेज कितना है, 5% होता है, यानी कि 5% होता है। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं तीसरे युग्म की बात कर लेते हैं। किसकी बात कर लेते हैं? तीसरे युग्म की बात कर लेते हैं। तीसरा युग्म देखो हमने क्या लिखा है, ई और ई लिखा है, यानी कि ई ऑब्लिक है ई लिखा है। ये जो इसका थर्ड युग्मक है ये वायरस की आकृति बताता है तथा न्यूक्लियोकैप्सिड की आकृति बताता है, यानी कि वायरस की आकृति कैसी है। स्टेप नंबर क्या है इसमें क्रिप्टोग्राम में? थर्ड। तो ये वायरस की आकृति बताएगा। आकृति का देखो, आकृति दो प्रकार की होती है। आकृति हम दो ही प्रकार की लेते हैं। एक तो है यदि स्फेरिकल है तो हम क्या लिखेंगे? एस लिखेंगे। स्फेरिकल आकृति है तो हम लिखेंगे एस। यदि आकृति इसकी क्या है? इलोंगेटेड है, आकृति इसकी इलोंगेटेड है तो इलोंगेटेड के लिए हम क्या लिखेंगे? ई लिखेंगे। और यदि ओदर शेप में है, ओदर शेप में है तो हम इसे क्या लिखेंगे? तो इसे एक्स लिखेंगे। यानी कि इस क्रिप्टोग्राम में केवल तीन ही अक्षर एस, ई और एक्स का ही यूज है करते हैं। तो देखिएगा कि जो टीएमवी है, टीएमवी का जो वायरस है इसकी आकृति कैसी है अभी? टीएमवी का जो वायरस है इसकी आकृति यानी कि इसकी शेप जो होती है वो कैसी होती है? इलोंगेटेड होती है या नहीं होती है? इलोंगेटेड होती है, तो हमने लिख दिया ई। और इसमें जो न्यूक्लियोकैप्सिड होता है यानी कि प्रोटीन का जो इसके चारों ओर आवरण होता है उसकी जो शेप है वो कैसी होती है? वो भी इसमें शेप कैसी होती है? इलोंगेटेड होती है। यानी कि दोनों शेप क्या होती है? समान होती है, इसलिए हमने इसमें क्या लिख दिया? ई और ई लिख दिया। अब आपका चौथा पॉइंट है। अब चौथा पॉइंट क्या कहता है? चौथा पॉइंट ये कहता है कि जो ये वायरस है ये वायरस किसको संक्रमित करता है। पहला बात तो ये है, ओब्लिक हमने कुछ और लिखा है, तो वायरस किसे संक्रमित करता है और वायरस के ट्रांसमिशन के लिए, वायरस ट्रांसमिशन के लिए यानी कि क्या वेक्टर यूज करता है, वायरस ट्रांसमिशन के लिए कौन से प्रकार का वेक्टर है यूज करता है। तो चौथा इसका जो स्टेप है वो ये बताता है। अब देखो, यदि हम पहले स्टेप की बात करें तो हमें पता है कि ये जो संक्रमण है वर्टिब्रेट में भी हो सकता है, संक्रमण है इनवर्टिब्रेट में भी हो सकता है, संक्रमण है जो बैक्टीरिया में भी हो सकता है, एक्टिनोमाइसिटीज में भी हो सकता है, अन्य में हो सकता है। ठीक है, यानी कि अनेक प्रकार का संक्रमण हो सकता है। अब देखो, यदि संक्रमण इनवर्टिब्रेट में, संक्रमण किसमें है? वर्टिब्रेट में है, तो हम क्या लिखेंगे?
वी लिखेंगे। यदि संक्रमण क्या है, इनवर्टिब्रेट में है, इनवर्टिब्रेट्स के अंदर है, तो हम क्या लिखेंगे, आई लिखेंगे। और यदि संक्रमण स्पर्मेटोफाइट यानी कि बीजीय पौधों में है तो हम क्या लिखेंगे, एस लिखेंगे। यदि संक्रमण क्या होता है, बैक्टीरिया में होता है, तो बैक्टीरिया के लिए हम लिखेंगे बी लिखेंगे, या एक्टिनोमाइस्टीज में है तो संक्रमण क्या लिखेंगे, इसके लिए ए लिखेंगे। ठीक है, ये तो है कि वायरस किस प्रकार के जीवों को संक्रमित करता है उसके आधार पर। और दूसरा कि जो इसका ट्रांसमीटर होता है, ट्रांसमिशन होता है, यानी कि वाहक कौन है इसके वेक्टर कौन है। तो वेक्टर इनवर्टिब्रेट भी हो सकता है, वेक्टर वर्टिब्रेट भी हो सकते हैं, स्पेरोफाइट भी हो सकते हैं, बैक्टीरिया भी हो सकते हैं, एक्टिनोमाइस्टिस भी हो सकते हैं। यदि इनमें से कोई नहीं है तो क्या लिखोगे, सॉरी, यानी संक्रमण अपने आप होता है, वेक्टर का उपयोग नहीं किया जाता है, तो क्या लिखोगे, उसके लिए लिखेंगे हम ओ या जीरो। उसके लिए हम क्या लिखेंगे, जीरो लिखेंगे। यानी कि बिना वेक्टर या बिना वेक्टर के क्या होता है, वेक्टर के संक्रमण, बिना वेक्टर के ही क्या करते हैं ये वायरस है, संक्रमण करते हैं। तो देखिएगा जो टीएमवी वायरस है उसके लिए हमने क्या लिखा है, चौथा स्टेप यानी कि एस। एस का अर्थ क्या हो गया कि जो ये टीएमवी टोबैको मोज़ेक वायरस है ये किसमें संक्रमित करता है, यानी कि जो तंबाकू क्या है, स्पर्मेटोफाइट है, तो स्पर्मेटोफाइट में संक्रमित है करता है। दूसरा देखिए इसके संचरण का माध्यम क्या है, ये वेक्टर का क्या है, यानी कि ये किसी भी प्रकार के वेक्टर का उपयोग नहीं करता है, यानी कि इसका मध्यम परपोषी कोई नहीं है, कोई वेक्टर का उपयोग नहीं करता है, वाहक का उपयोग नहीं करता है, और बिना वेक्टर के ही क्या कर सकता है, ये संक्रमण कर सकता है। इसलिए हमने क्या लिखा है, ओ के रूप में लिखा है। तो देखिए स्टूडेंट्स, जो वायरस है, वायरस का एक तो कॉमन नेम होता है और दूसरा इसका क्या होता है, क्रिप्टोग्राम है होता है। एक तो कॉमन नेम है और दूसरा इसका क्या है, क्रिप्टोग्राम। कॉमन नेम तो क्या रहता है, हमेशा ही सेम रहता है, कभी भी परिवर्तित है नहीं होता है, यानी कि हमेशा ही सेम रहता है। तो जो चेंजिंग होती है वो किसमें होती है, चेंजिंग जो वायरस के नामकरण में होती है वह होती है इसके क्रिप्टोग्राम में। क्रिप्टोग्राम को हम चार स्टेप में लिखते हैं, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। ठीक है, फर्स्ट में क्या है, आरएनए का शेप, आरएनए है या डीएनए है, सिंगल स्टैंडर्ड है या डबल स्टैंडर्ड है। दूसरे में इसका क्या देखते हैं, इसका जो न्यूक्लिक एसिड है इसका मॉलिक्यूलर है वेट देखते हैं। ऑब्लिक के अंदर क्या देखते हैं कि मॉलिक्यूलर वेट यानी कि उसके टोटल वेट में मॉलिक्यूलर वेट का कितना परसेंट है, उसका परसेंट है देखते हैं। ठीक है, फिर इसका क्या देखते हैं, फिर जो तीसरा तीसरा स्टेप है उसमें क्या देखते हैं कि इसकी आकृति कैसी है, यानी कि वायरस की आकृति कैसी है और वायरस के चारों ओर जो पाए जाने वाला कैप्सिड है, कैप्सिड की आकृति कैसी है, यानी कि कैप्सिड की आकृति और वायरस की आकृति ये देखते हैं। और चौथे हम देखते हैं कि ये किसे संक्रमित करता है और किसके द्वारा संक्रमित है करता है। तो स्टूडेंट इस प्रकार से हम जो वायरस का नामकरण है कर सकते हैं। ठीक है, ये था आपका वायरस। वायरस के बाद अब हम नेक्स्ट टॉपिक शुरू करते हैं। आपका नेक्स्ट टॉपिक देखिए, नेक्स्ट टॉपिक क्या है? हमने इससे पहले क्या पढ़ी है? प्रोकैरियोटिक सेल पढ़ ली है, वायरस के बारे में पढ़ लिया है। अब देखो नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है आपकी यूकैरियोटिक सेल। नेक्स्ट क्या है? Eukaryotic cell. Eukaryotic cell. अब यूकैरियोटिक जो सेल है उसमें देखिए स्टूडेंट्स, यूकैरियोटिक सेल में क्या होता है कि यूकैरियोटिक सेल में जितने भी इसके ऑर्गेनेली है उनका हम क्या करेंगे, बारी बारी से अध्ययन करेंगे। सबसे पहले शुरू करेंगे हम इसका plasma membrane, mitochondria, Golgi body और न्यूक्लियस, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, लाइसोसोम, सेंट्रोसोम। और फिर हम इसका अध्ययन करेंगे कि इस सेल के अंदर जो क्या पाए जाते हैं आपके बायोकेमिकल, क्या पाए जाते हैं? बायोकेमिकल। बायोकेमिकल का अध्ययन करेंगे। जैसे बायोकेमिकल के रूप में क्या पाए जाते हैं? बायोकेमिकल के रूप में जो पाए जाते हैं आपके protein, lipid, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट, डीएनए, आरएनए आदि, ठीक है, आदि की स्टडी करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट, आज सबसे पहले हम शुरू करते हैं जो यूकैरियोटिक सेल है। यूकैरियोटिक सेल की सबसे बाहर यानी कि एनिमल सेल की सबसे बाहर पाए जाने वाली स्ट्रक्चर का अध्ययन करेंगे। और सबसे बाहर जो स्ट्रक्चर पाई जाती है वो इस क्या है आपकी, यह है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो आज हम स्टडी करने वाले हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन की स्टडी करेंगे। प्लाज्मा मेम्ब्रेन, तो सबसे पहले हम देखते हैं plasma membrane. Plasma membrane, plasma membrane, plasma membrane क्या होती है कि हम जानते हैं कि जो सेल होती है, सेल के चारों ओर एक इस प्रकार की झिल्ली समान जो स्ट्रक्चर पाई जाती है, ये झिल्ली समान स्ट्रक्चर ही सेल की क्या कहलाती है भाई? ये कहलाती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। क्या कहलाती है? Plasma membrane. Plasma membrane को सबसे पहले नेगेली एंड क्रेमर ने क्या कहा था? इसे कहा था कोशिका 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 कला नाम दिया था। क्या नाम दिया था? कोशिका कला नाम दिया था। लेकिन बाद में सेफ्रीज एंड पोलो ने इसे क्या नाम दिया था? बाद में इसे सेफ्रीज एंड पोलो ने जीव द्रव्य कला नाम दिया था। जीव द्रव्य कला या प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहा था, प्लाज्मा मेम्ब्रेन ने कहा था। यानी कि नेगली और क्रेमर ने इसके नाम क्या दिया था? कोशिका कला दिया था। सेफली और क्रेमर ने इसे क्या नाम दिया था? इसे नाम दिया था वो जीव द्रव्य कला नाम दिया था। अब देखिए जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन विशिष्ट रसायनों का एक संयोजन ही होता है। यानी कि ये विशिष्ट रसायन क्या होते हैं? विशिष्ट रसायन के रूप में सबसे ज़्यादा मात्रा में इसमें क्या पाई जाती है? प्रोटीन पाई जाती है। प्रोटीन लगभग 60% या 52 से 60 के बीच में होती है। और दूसरी जो सबसे ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है वो होती है इसमें लिपिड होती है। लिपिड इसकी 40% के आसपास होती है, ठीक है। और कुछ मात्रा में क्या पाई जाती है इसमें? कार्बोहाइड्रेट पाई जाती है, कार्बोहाइड्रेट। यानी कि यदि हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन को देखते हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन को देखते हैं तो ये प्रोटीन और लिपिड की बनी हुई एक झिल्ली समान स्ट्रक्चर होती है और कुछ मात्रा में इसमें क्या पाए जाते हैं? कार्बोहाइड्रेट भी पाए जाते हैं। अब देखिएगा कि जो इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन में क्या पाई जाती है? लिपिड पाई जाती है। लिपिड जो होती है ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन में 40% के आसपास पाई जाती है। लिपिड की मात्रा प्लाज्मा मेम्ब्रेन में 40% के आसपास पाई जाती है। और जो लिपिड होती है ये लिपिड फास्फोलिपिड के रूप में पाई जाती है। किस में पाई जाती है? फास्फोलिपिड के रूप में, फास्फोलिपिड के रूप में होती है। और ये फास्फोलिपिड भी होती है, ये कई प्रकार की होती है। फास्फोलिपिड भी कई प्रकार की होती है। देखो फास्फोटाइडिलिन होती है, एक तो होती है फास्फोटाइडिलिन, फास्फोटाइडिलिन लिपिड होती है। दूसरी होती है वो फास्फोटाइडिलिन एमिन के, सॉरी सेकंड जो होती है वो होती है आपको फास्फो एथेनॉल, सेकंड होती है फास्फो एथेनॉल, तीसरी होती है सेफिंगोमाइलिन, तीसरी कौन सी होती है? सेफिंगोमाइलिन। यानी कि फास्फोटाइडिलिन और फास्फोएथेनॉल और सेफिंगोमाइलिन, ये क्या है? यह आपके फास्फोलिपिड के प्रकार हैं। यानी कि जो लिपिड पाई जाती है वो फास्फोलिपिड के रूप में पाई जाती है। और ये जो फास्फोलिपिड भी होती है ये सामान्यतः कितने प्रकार की पाई जाती है? तीन प्रकार की पाई जाती है, फास्फोटाइडिलिन, फास्फोएथेनॉल और सेफिंगोमाइलिन। यानी कि ये तीन प्रकार की आपकी फास्फोलिपिड है पाई जाती है। और जो लिपिड होती है, ये लिपिड होती है, ये लिपिड क्या होती है? एक तो लिपिड ये क्या होती है? ये पोलरिटी प्रदर्शित करती है, यानी कि ध्रुवता प्रदर्शित करती है, पोलरिटी शो करती है, शो करती है तो ये क्या दिखाती है कि इसके अंदर टू एंड होते हैं। लिपिड में कितने एंड होते हैं भाई? लिपिड में टू एंड होते हैं। इसका एक एंड, एक एंड, एक एंड तो क्या कहलाएगा? हाइड्रोफोबिक। एक एंड तो क्या कहलाएगा? हाइड्रोफोबिक। और जो सेकंड एंड है वो क्या कहलाएगा आपका? हाइड्रोफिलिक। हाइड्रोफोबिक कहलाता है और दूसरा क्या कहलाता है? हाइड्रोफिलिक। यदि हम इस लिपिड की स्ट्रक्चर देखते हैं तो लिपिड की स्ट्रक्चर इस प्रकार से, लिपिड की स्ट्रक्चर इस प्रकार से होती है। लिपिड के जो अणु होते हैं वो इस प्रकार की स्ट्रक्चर में होते हैं, यानी कि इसके दो एंड पाए जाते हैं। ये जो एंड होता है इसे हम क्या कहते हैं? हाइड्रोफोबिक। हाइड्रोफोबिक यानी हाइड्रोफोबिक का अर्थ क्या होता है? जो जल से डरता है, यानी कि जल से दूर रहता है। दूसरा ये एंड कौन सा होता है इसका? हाइड्रोफिलिक। हाइड्रोफिलिक का अर्थ होता है जल से भीगे रहने वाला या जल के संपर्क में रहने वाला। तो जो इसका हाइड्रोफिलिक एंड होता है ये बाहर की तरफ होता है, जबकि हाइड्रोफोबिक एंड होता है कैसा होता है? अंदर की तरफ निर्देशित है रहता है। तो ये थी जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर पाई जाने वाली लिपिड। अब हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर प्रोटीन भी पाई जाती है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर क्या पाई जाती है? प्रोटीन भी पाई जाती है। और जो ये प्रोटीन होती है ये भी क्या होती है? दो प्रकार की होती है। प्रोटीन भी कितने प्रकार की होती है अभी? प्रोटीन भी दो प्रकार की होती है। कौन कौन सी प्रोटीन होती है? देखिए, प्रोटीन जो होती है वो सबसे ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है। प्रोटीन की मात्रा जो होती है वो सबसे ज़्यादा होती है। ये जो प्रोटीन होती है ये प्रोटीन भी टू लेयर्स के रूप में पाई जाती है। एक तो लेयर जो होती है वो सबसे बाहर की तरफ होती है, उसे क्या बोलते हैं? पेरिफेरल्स प्रोटीन कहा जाता है। पेरिफेरल्स प्रोटीन या <clears throat> इसे एक्सट्रिंसिक प्रोटीन भी कहते हैं। जो सेकंड होता है वो क्या होता है? इंट्रिंसिक प्रोटीन होता है। इंट्रिंसिक प्रोटीन यानी कि आंतरिक प्रोटीन होती है। एक तो पेरिफेरल प्रोटीन होती है, सेकंड जो प्रोटीन पाई जाती है वो इंट्रिंसिक प्रोटीन के रूप में पाई जाती है, यानी कि आंतरिक प्रोटीन के रूप में पाई जाती है। यदि हम पेरिफेरल प्रोटीन का एग्जाम्पल देखते हैं तो इसका एग्जाम्पल क्या है? इसका एग्जाम्पल यदि आरबीसी के ऊपर आरबीसी के ऊपर कुछ क्या पाए जाते हैं, स्पेक्ट्रिन पाए जाते हैं, आरबीसी के स्पेक्ट्रिन होते हैं। और सेकंड जो आपकी माइटोकॉन्ड्रिया होती है, माइटोकॉन्ड्रिया की भारी जो मेम्ब्रेन होती है, आउटर मेम्ब्रेन के ऊपर क्या पाए जाते हैं, कुछ साइटोक्रोम सी पाए जाते हैं, साइटोक्रोम पाए जाते हैं। ये क्या है, ये दोनों ही बाहरी प्रोटीन के एग्जाम्पल होते हैं। अब सेकंड बात कर लेते हैं इंट्रिंसिक प्रोटीन। इंट्रिंसिक प्रोटीन क्या होती है? इंट्रिंसिक प्रोटीन आंतरिक प्रोटीन होती है, ठीक है। आंतरिक प्रोटीन जो पाई जाती है वो अंदर की तरफ पाई जाती है। आंतरिक प्रोटीन का यदि हम एग्जाम्पल देखते हैं तो हमें पता है कि जो माइटोकॉन्ड्रिया की जो इनर मेम्ब्रेन होती है, माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन होती है, उसके ऊपर कुछ साइटोक्रोम ऑक्सीडेटिव एंजाइम पाए जाते हैं, कुछ साइटोक्रोम ऑक्सीडेटिव एंजाइम पाए जाते हैं। अर्थात माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन होती है जिस पर साइटोक्रोम है ऑक्सीडेटिव एंजाइम पाए जाते हैं। ये आंतरिक प्रोटीन का क्या होती है, एग्जाम्पल है होती है, ये आंतरिक प्रोटीन है। तो आज की क्लास का समय पूरा हो गया है, थोड़ा सा जल्दी से और बता देता हूँ मैं। इसमें क्या पाए जाते हैं, कुछ एंजाइम भी पाए जाते हैं। एंजाइम क्या होंगे, एटीपीएज के रूप में होंगे, जैसे ATP sodium potassium ATPase, glycosidase enzyme या आरएनएज आदि एंजाइम भी इस झिल्ली के रूप में पाए जाते हैं। और थोड़ी बहुत मात्रा में इसमें क्या पाए जाते हैं, कार्बोहाइड्रेट पाए जाते हैं, कार्बोहाइड्रेट पाए जाते हैं। कार्बोहाइड्रेट की मात्रा भी बहुत इसमें कम पाई जाती है। और कल हम इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन के कुछ कंसेप्ट दिए गए हैं, कुछ सिद्धांत दिए गए हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के कंसेप्ट के बारे में बात करेंगे।